अगर आप सभी के मोबाइल फ़ोन के अंदर google dialer है, आप उससे कॉल रिकॉर्डिंग करते हैं, वहाँ पे साउंड आता है कॉल रिकॉर्डिंग ऑन का, आपको google dialer में सिर्फ थ्री setting करना है जो कि किसी को भी नहीं पता है, वो setting किसी ने भी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर नहीं किया है। यदि आप ये setting नहीं करते हैं तो आप बहुत ज़्यादा पछताओगे। यदि आप google dialer से कॉल रिकॉर्डिंग वहाँ पे करते हैं, जो भी वहाँ पे साउंड आता है कॉल रिकॉर्डिंग का, दिस कॉल रिकॉर्डिंग ऑन का, ये थ्री setting आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये setting आप अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर आप कर लेते हैं तो आप google dialer कॉल रिकॉर्डिंग साउंड को डिसेबल कर सकते हैं। यहाँ पे ये setting आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा खास, बहुत ज़्यादा यूजफुल और बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है। तो ये जो थ्री setting है ये बहुत ज़्यादा खास आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल हो सकती है। तो ये थ्री setting क्या है जो आपको जानना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, इसके बारे में आपको पूरा डिटेल से बताते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजू, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन के ऑन कर लीजिए, जिससे आपको मेरे सभी नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जैसे हम वीडियो यूट्यूब पे अपलोड करते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर google dialer को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे google dialer को ओपन करते हैं। ओपन हो जाने के बाद आपको यहाँ पे थ्री डॉट दिखाई देगा। आपको सबसे पहले थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट नंबर दिखाई देगा कॉल हिस्ट्री, सेकंड नंबर पर दिखाई देगा setting और थर्ड नंबर दिखाई देगा हेल्प एंड फीडबैक। आपको यहाँ पे सेकंड वाले नंबर पे आपको क्लिक करना है, जहाँ पे लिखा है setting, आपको setting पे चले जाना है। setting पे जाने के बाद आपको यहाँ पे सबसे नीचे आपको जाना है। यहाँ पे आपको दिखाई देगा फ्लिप टू साइलेंस, आपको फ्लिप टू साइलेंस पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक हो जाने के बाद यहाँ पे आपको इनेबल दिखाई देगा। आपको यहाँ पे इस बॉक्स पे आपको क्लिक करना है। क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे इसे डिसेबल पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे बैक पे क्लिक करना है। बैक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा कॉलर आईडी अनाउंसमेंट। आपको यहाँ पे कॉलर आईडी अनाउंसमेंट पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा अनाउंस कॉलर आईडी, आपको इस पर क्लिक करना है। आपको यहाँ पे थ्री ऑप्शन दिखाई देते हैं। फर्स्ट नंबर पे आपको दिखाई देता है अलाउ, सेकंड नंबर आपको दिखाई देता है only when using a handset और थर्ड नंबर पे आपको दिखाई देता है नेवर। आपको यहाँ पे सेकंड नंबर पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे बैक पे क्लिक करना है। बैक पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट वाले नंबर पे आपको चले जाना है। आपको यहाँ पे कॉलर आईडी एंड स्पैम पे आपको क्लिक कर देना है।
क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे आपको यहाँ पे दिखाई देता होगा see caller and spam ID, आपको यहाँ पे एक बॉक्स दिखाई देता होगा, आपको इस बॉक्स पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक बॉक्स का ऑप्शन देता है फ्लिप स्पैम कॉल्स, आपको यहाँ पे इस बॉक्स पे क्लिक करके आपको इसे इनेबल कर लेना है। उसके बाद आपको बैक पे क्लिक करना है। बैक पे क्लिक हो जाने के बाद आपको प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे एक सर्च बॉक्स दिखाई देगा। आपको सर्च बॉक्स में आपको यहाँ पे टाइप करना है, आपको टाइप में लिखना है google dialer, तो आपको इस तरह यहाँ पे टाइप में लिख देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे google dialer पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक हो जाने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे इसे अपडेट कर लेना है। अपडेट हो जाने के बाद आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे कॉल लगा लेनी है। कॉल लगा लेने के बाद आपको यहाँ पे कॉल को कट कर देना है। यहाँ पे आप कॉल रिकॉर्डिंग साउंड को डिसेबल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये google dialer का एक फीचर है जिसको आप डिसेबल नहीं कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।